So hello guys, कैसे हैं आप सभी लोग। तो फाइनली मैं लेके आ चुका हूं बॉडी बिल्डिंग से जुड़े कुछ और latest and interesting updates. So guys, अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हो तो Bodybuilding Updated को सब्सक्राइब करके बेल नोटिस को ऑल पे जरूर से प्रेस कर लेना। एंड now हम लोग बढ़ते हैं आज को अपनी पहली अपडेट की तरफ, जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं अनब्रेकेबल आनंद यानी कि आनंद यादव भाई के बारे में। एंड जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि प्रीवियस ईयर मुंबई में इनको इनका जो प्रो कार्ड है वो मिल चुका था एंड उनका जो करंट फिजिक अपडेट है वो गाइस मैं आप सभी लोगों के लेके आ चुका हूँ। फिलहाल में आप लोग देख सकते हो कि आनंद भाई कितना ज़्यादा इम्प्रूव्ड खुद को कर चुके हैं। उनका साइज़ जब हमने प्रो बनते उनको देखा था उससे काफ़ी बेटर है। मसल मैच्योरिटी भी इम्प्रूव्ड हुई है इस पास्ट, अ, वन ईयर के अंदर एंड जो साइज़ है वो तो काफ़ी इम्प्रेसिव लग रहा है। उनके लेट्स की बात करें तो ओवरऑल बॉडी का साइज़ गेन करने के साथ साथ जो उनके लो लेट्स हैं वो भी इम्प्रूव्ड हुए हैं, जो काफ़ी कमाल का एक बीट पर बना तो हम लोग को नज़र आएंगे जब वो अपना कंप्लीट फिजिक अपडेट देंगे। और ये था उनका ऑफ सीजन का अपडेट। बाकी आप लोग क्या लगता है नेक्स्ट उनका कब होगा? एंड मैं काफ़ी एक्साइटेड हो रहा हूँ तो उनके नेक्स्ट शो के लिए। फिलहाल में हम लोग बढ़ते हैं डायरेक्टली अब कुछ इंटरनेशनल बॉडी बिल्डर्स एंड उनकी न्यूज़ एंड अपडेट रिगार्डिंग। तो Ryan Terry पे फोटोशॉप का एलिगेशन लगाए जा रहे हैं एंड किस बेसिस पे, चलिए उस वीडियो के ही देखते हैं।
It sucks when I gotta do people I look up to on this page, but they did it to themselves. Ryan Terry! Welcome to the show. This is Ryan Terry, 2.6 million followers, a three-time Arnold Classic champion, and he's won the Mr. Olympia in 2023. I was there, won the whole thing, crowned best men's physique physique in the world, which makes what I'm about to show you insane. Here's a post he made a few days ago. Few raws from today's antics down at Bev's gym, 18 days and counting. If we zoom into his shoulder, things start to seem a little weird. That's odd. Uh, that support beam looks a little crooked. Maybe it's the mirror. I don't know. Benefit of the doubt, he's Mr. Olympia. But wait, here's another one of the raws from today's antics. Let's zoom in on the machine behind him. Huh. Huh. Wonder if that's supposed to be crooked. It turns out that is a New Tech M-Torture wide chest
and guys मैं ये पूरे दावे के साथ कह सकता हूँ कि Ryan Terry Photoshop नहीं कर रहे हैं। एंड अगर वो फोटोशॉप कर भी रहे हैं, चलो मैं ये भी मानता हूँ, तो ऐसा फोटोशॉप भाई हर कोई एथलीट कर रहे हैं, यहाँ तक कि अपने इंडिया के एथलीट भी कर रहे हैं जो कि फोटोशॉप करके वो मिस्टर ओलंपिया का भी खिताब जीत जाते हैं। और मैं तो कहता हूँ कि Ryan Terry क्या हर एक एथलीट को ही ऐसा फोटोशॉप करना चाहिए। बाकी नाउ हम लोग बढ़ते हैं गाइज अपने नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि होने वाला है डोरियन येट्स की साइड से। तो डोरियन येट्स प्रेजेंट टाइम में अपना जो करंट फिजिक अपडेट है वो गाइज शेयर कर देते हैं। एंड जैसे ही गाइज उनकी, अ, ऑनलाइन या सोशल मीडिया पे एज बताई जाती है वो है 67 ईयर्स। एंड आप लोग देखो 67 ईयर्स की एज में जाके भी उनका जो मिड सेक्शन है कितना शेडेड हम लोग को नज़र आ रहा है। बाकी इस एज में जाके ऐसे मिड सेक्शन को मेंटेन करना बाकी काफ़ी काबिल तारीफ़ है। एंड ऑल्सो उनका जो ओवरऑल अपर बॉडी है वो आप लोग देख ही सकते हो। एंड नाइन्टीज़ के टाइम पे एंड प्रेजेंट टाइम में वो कैसे दिखते थे। बाकी एंड बाकी उनको ऐसे नहीं बोला जाता ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम यानी कि गोट। बाकी हम लोग बढ़ते हैं गाइस आज को अपने नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि होने वाला है रमोन दीनो की साइड से। तो रमोन दीनो अब तो अपना बैक टू बैक जो फिजिक अपडेट है वो गाइस शेयर करे जाते हैं। And back to back physique update के साथ साथ बैक टू बैक उनकी जो कंडीशनिंग है, जो हार्डनेस है, जो रिप्डनेस है वो गाइज और भी ज़्यादा इम्प्रूव्ड होती जा रही है डे बाय डे। आप लोग देखो जब आज से एक वीक पहले उन्होंने जो अपना अपडेट शेयर किया था एंड अभी भाई डेफिनेटली आप लोग को जो इम्प्रूवमेंट है in term of hardness, conditioning और रिप्डनेस डेफिनेटली आप लोगों को नज़र आएगी। आप लोग चेस्ट देखो, उनके आर्म्स, उनका मिड सेक्शन काफ़ी इम्प्रूव्ड एंड जो डेथ फेस है वो तो मैंने आप लोग को दो बार उसका अपडेट दे ही दिया। वेल गाइस मैं तो अभी भी ये कहना चाहूँगा कि मुझे नहीं लगता कि वेस्ली विजर्स उनको इस साल हरा सकते हैं मिस्टर ओलंपिया के अंदर। बाकी आप लोग के थॉट्स हैं कमेंट करके बताना। फिलहाल में हम लोग बढ़ते हैं एक शॉकिंग अपडेट की तरफ जो कि निकल के आ रही है एक ईरानियन बॉडी बिल्डर की साइड से। तो गाइस मेरे को इनका नेम तो नहीं पता, जो लोगों को पता है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली मेरे को बताना। एंड ये गाइस आप लोग देख सकते हो वो टू आवर्स आउट थे अपने शो से, यानी कि बैक स्टेज का अपडेट है। एंड जो उनका करंट बॉडी वेट है इस अपडेट के अंदर वो था 70 के जी एंड 70 के जी पे प्योर मसल मास। एंड अगर मैं आप लोग का इनका जो बॉडी फैट परसेंटेज है जो कि बहुत सारे लोगों को आइडिया लग भी गया होगा, बट फिर भी मैं बताना चाहूँ वो है 2.5 बॉडी फैट परसेंटेज। अब आप लोग सोचो कितना ज़्यादा हार्ड एंड रिप्डनेस की तो भाई सारी सीमा उन्होंने पार कर दी। एंड आप लोग का तौर से भाई इस कंडीशनिंग को देख के कमेंट्स करके बताना। फिलहाल के लिए गाइस हम लोग बढ़ते हैं आज का अपने नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि होने वाला है Erin banks की साइड से। तो Erin banks प्रेजेंट टाइम में अपना death phase plus 2.5 weeks out mister Olympia का जो फिजिक अपडेट है वो गाइस शेयर कर देते हैं। तो गाइज़ देखिए ये है उनका 2.5 वीक्स आउट का अपडेट। नहीं नहीं आ, ये तो गाइज़ उन्होंने मजाक में शेयर किया। एंड मैं डेफिनेटली आप लोग बताना चाहूँगा ये जो अपडेट है वो 2021 का जो उनका ऑफ सीजन था ना उसका अपडेट है, जो स्टार्टिंग ऑफ ऑफ सीजन था उनका तब का। बट ये तो गाइज़ यहाँ पे वो मजाक ही कर देते हैं। बट हम लोग बात करने वाले हैं रियल 2.5 वीक्स आउट अपडेट के बाद में जो कि है उनके डेथ फेस का अपडेट। आप लोग देखो 2.5 वीक्स आउट का डेथ फेस। अब आप लोग इस डेथ फेस से ही Erin banks की करंट कंडीशनिंग का अंदाज़ा लगा सकते हो। एंड ये बोलना तो बनता है Erin banks को हमने इतना ज़्यादा हार्ड कभी नहीं देखा। एंड इसका रीज़न भी है उनके कोच, जो कि मेरे को तो पहली बार वो 16 to 18 days out mister Olympia से अपने कोच के अंडर जाके ट्रेनिंग करते हैं। एंड यहाँ पे वो हम लोग को देखने को भी मिलता है। एंड वो बोलते हैं कि ये गाय यानी कि उनके कोच उनको किल कर रहे हैं, वो इतना ज़्यादा हार्ड वर्कआउट उनसे करा रहे हैं। सो अब देखते हैं कैसा परफॉर्म वो करेंगे मिस्टर ओलंपिया के स्टेज पर। बाकी बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट अपडेट जो कि होने वाला है लोगन फ्रैंकलिन के बारे में। तो फिलहाल में गाइस वो अपना फिजिक अपडेट शेयर करते हैं। एंड ऑल्सो मैं बताना चाहूँगा वो अपना ऑफ सीजन कर रहे हैं, क्योंकि लास्ट शो जैसे उनका हुआ था उन्होंने डायरेक्टली अनाउंस कर दिया था कि अब मैं कोई भी शो नहीं खेलूँगा एंड डायरेक्टली ऑफ सीजन के लिए जाऊँगा एंड नेक्स्ट ईयर मैं कॉम्पीट करने के लिए आऊँगा। एंड फिलहाल में गाइस आप लोग देखो ऑफ सीजन तो है, बट जो ये फिजिक दिख रही है लिटरली ऐसा लग रहा है कि वो किसी प्रेप कर रहे हैं, किसी शो की प्रेप कर रहे हैं, हम लोग को कहीं कॉम्पीट करते हुए वो देखे जा सकते हैं। खैर उनको अपनी लोअर बॉडी को थोड़ा सा इम्प्रूव करना है एंड अपर बॉडी तो उनकी डेफिनेटली काफ़ी डोमिनेट रहती है ऑन स्टेज। एंड बाकी बहुत सारे लोग एंड इनफैक्ट मैं भी उनको इस साल मिस्टर ओलंपिया की देखना चाहता था स्टेज पर, बट let's see अब नेक्स्ट ईयर हम लोग को मिलते हैं वो। बाकी हम लोग बढ़ते हैं गाइस आज अपने नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि होने वाला है samson dauda के बारे में। तो samson dauda प्रेजेंट टाइम में अपना वन डे आउट का फिजिक अपडेट शेयर करते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो वो कितने ज़्यादा श्रेडेड हार्ड एंड रिप्डनेस के साथ में हम लोग को करंट कंडीशनिंग शो करते हुए नजर आ रहे हैं। लिटरली वो पहले से ज़्यादा काफ़ी इम्प्रूव्ड हो चुके हैं इन टर्म ऑफ कंडीशनिंग। पहले हम लोग को कभी इतने वो कंडीशनिंग के साथ में नज़र नहीं आए, बट यहाँ पे एक मिस्टेक भी हो सकती है ये शो खेलना, because definitely T tsunami pro show के अंदर सैमसंग अपना पीक भी करके ही जा रहे हैं एंड जैसी कंडीशनिंग से पता लग भी रहा है। बट गाइस प्रॉब्लम यहाँ आ सकती है जब 14 डेज़ के अंदर उनको दोबारा से मिस्टर ओलंपिया के लिए अपनी बॉडी को पीक कराना हो एंड वहाँ पे बहुत सारे लोग गलती कर बैठते हैं कि मेजर शो के पास आके वार्म अप शो खेलते हैं एंड इस वार्म अप शो के चक्कर में उनके मेजर शो के अंदर जो उनकी बॉडी है वो पीक हिट ही नहीं कर पाती। एंड सैमसंग को हमने पहले कभी ऐसा, अ, करते हुए नहीं देखा कि मिस्टर ओलंपिया के पास आके वो किसी शो के अंदर कॉम्पीट करने जाएं। हालांकि डेफिनेटली वो पैसों के लिए गए हैं, बट मिस्टर ओलंपिया के बाद में तो नज़र आए थे वो पिछली बार कॉम्पीट करते हुए, बट मिस्टर ओलंपिया से पहले ये बहुत बड़ी गलती हो सकती है। आप लोग क्या थॉट्स हैं कमेंट करके बताना। फिलहाल मैं गाइस आज की इस वीडियो के अंदर तो सिर्फ इतनी अपडेट्स थे। अगर जो चैनल पे पहली बार है तो Bodybuilding Updated को सब्सक्राइब करके बेल नोट्स को ऑल पे जरूर से प्रेस कर लेना।